फ्रेंड्स, प्रेग्नेंसी में आजकल कई बार पेशेंट्स आते हैं और हार्ट बीट उनकी बढ़ रही होती है, पैल्पिटेशंस नजर आते हैं, Pulse rate ज्यादा होती है, उसको लेके उनको कंसर्न रहता है। तो आज बात करते हैं क्या नॉर्मल Pulse rate होती है, क्या एबनॉर्मल है, कौन से फैक्टर्स हैं जो Pulse rate को बढ़ाते हैं और उनको हम मॉडिफाई नहीं कर सकते, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनको मॉडिफाई किया जा सकता है और कब अपने डॉक्टर से आपको मिलना जरूरी है। तो नॉर्मल Pulse rate 60 से 100 के बीच में अगर Pulse rate रहती है, हार्ट बीट रहती है तो वो नॉर्मल है। लेकिन अगर 60 से कम है तो ब्रैडीकार्डिया कहते हैं और tachycardia जो 100 से ज्यादा है, जो आजकल काफी ज्यादा कॉमन हो गई है। कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं नॉन मॉडिफाइबल जिसको हम चेंज नहीं कर सकते, जैसे जेंडर। अगर हम फीमेल हैं तो हमारी हार्ट बीट थोड़ी सी ज्यादा बड़ी हो सकती है। प्रेग्नेंसी में हार्ट बीट अक्सर 10 से 20 बीट पर मिनट बढ़ जाती है। और लाइफ स्टाइल, इसको हम मॉडिफाई कर सकते हैं, ये हमारे Pulse rate या heart rate को काफी ज्यादा असर करती है। तो कौन सी लाइफ स्टाइल इफेक्ट करती है? एक तो फिजिकल एक्टिविटी लेवल। अगर हम फिजिकली काफी एक्टिव हैं, हम घर के सारे काम करते हैं आ, बिना मशीनों की मदद से, जैसे आजकल के समय में हमारे मेट्स हमारे हेल्पर्स करते हैं या पहले हमारे पेरेंट्स ग्रैंड पेरेंट्स किया करते थे, तो उनकी उनको मॉडरेट वर्कर कहते थे। इनकी heart beat comparatively lower side में होती थी, या एथलीट हैं आ, सारे, ये इनकी हार्ट बीट आप देखोगे 70-80 के रेंज में रहती है। बट सेडेंट्री वर्कर जैसे मैं, आ, मुझे क्या करना है, ओपीडी में भी बैठ के पेशेंट्स देखते हैं, सर्जरी करना है, थोड़ा राउंड लेने में वॉक हो जाती है, अदरवाइज सेडेंट्री वर्कर में मैं आऊंगी। या हमारे जितने भी IT professionals हैं जो डेस्क जॉब में हैं, हम सारे सेडेंट्री वर्कर हैं, तो हमारी heart beat comparatively higher side में होती है। Then stress and anxiety level, अगर हमारा माइंड रिलैक्स्ड है तो हमारी हार्ट बीट कंपैरेटिवली लोअर होती है। हम ओवर थिंक करते हैं, स्ट्रेस लेते हैं, एंग्जाइटी लेवल ज्यादा है तो हार्ट बीट ज्यादा हो जाती है। जैसे मुझे रात में बार बार हॉस्पिटल के लिए जाना पड़ता है या फोन कॉल्स आते हैं, तो मेरी कंपैरेटिवली एक स्ट्रेस लेवल प्रोफेशन की वजह से ज्यादा बढ़ा हुआ है। तो अगर आपका भी प्रोफेशन ऐसा है जो आपको एंग्जाइटी स्ट्रेस देता है, ओवर थिंक कराता है, तो हार्ट बीट कंपैरेटिवली ज्यादा होगी। स्मोकिंग एंड अल्कोहल, ये कार्डियक हेल्थ पे डेफिनेटली एक खराब इफेक्ट डालते हैं, तो a big no to these things if possible. Then बात आती है कि हमें अपने डॉक्टर से कब मिलना चाहिए, मेडिकल एडवाइस कब लेनी चाहिए। अगर आपकी रेस्टिंग हार्ट बीट 100 से ज्यादा है तो जब भी आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट से मिलें, जैसे प्रेग्नेंसी में अगर हम बात कर रहे हैं तो उनको जरूर बताएं। आप pulse oximeter से हार्ट बीट मेजर कर ही लेते हैं तो एक बार उनको बताएं कि हमारी ज्यादा हो रही है। लेकिन अगर आपको पैल्पिटेशंस हो रहे हो, वो इरेगुलर, आपको हार्ट बीट फील हो रही है, वो कभी ज्यादा कभी कम रेट उसका चेंज होता हुआ लग रहा है, तो अपने डॉक्टर से जल्दी मिले, नेक्स्ट विजिट का वेट ना करें। अगर आपको किसी भी तरह का डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है आ, या ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही है, आपको घबराहट हो रही है, तो अपने गायनेकोलॉजिस्ट या अपने डॉक्टर से तुरंत मिलें। वो आपको फिजिकली एग्जामिन करेंगे, आपको फिजिशियन से मिलने को कह सकते हैं, कार्डियोलॉजिस्ट से, ईसीजी करके देखा जा सकता है और जरूरत पड़ने पे हार्ट का इको किया जा सकता है, अल्ट्रासाउंड से देखा जा सकता है सारा कुछ ठीक चल रहा है, हमारे हार्ट के वाल्व सही काम करने हैं, कर रहे हैं।
Then one word regarding Covid. Covid के बाद मैंने देखा इन जनरल हमारी प्रेग्नेंट डीवाज जब आती है तो उनका heart rate कंपैरेटिवली ज्यादा होता है, तो 100, 110, 120 तक देखने को मिलता है। तो अगर हम लाइफ स्टाइल में जो टिप्स हैं हमारे कि हम रिलैक्स रहेंगे, कुछ ब्रीदिंग टेक्निक्स, प्राणायाम इसको रिलैक्स करने में हार्ट बीट को बेटर काम करते हैं क्योंकि हमारे माइंड को वो काम करते हैं, ये अगर हम फॉलो करेंगे और स्लीप बहुत अच्छी लेंगे, थोड़ा सा एक्सरसाइज का अपना लेवल बढ़ाएंगे प्रेग्नेंसी में भी, अगर एवरीथिंग is normal, placenta को नॉर्मल प्लेस पे है, ब्लीडिंग नहीं है, तो डेफिनेटली हमारी हार्ट बीट थोड़ा बेटर रेट में रहेगी। और अगर कुछ एबनॉर्मल लगता है तो अपने गायनेकोलॉजिस्ट से जरूर मिले। Thank you.